Hello everyone and welcome back to my channel. So this video is about DSSSB Statistical Assistant. तो हमारी सीरीज चल रही है Practice questions की, तो उसी पे बेस्ड आज आपके सामने 20 क्वेश्चंस होंगे जो कि मैंने लिए हैं हमारे डिस्पर्जन से। तो इसी के साथ साथ सीरीज के साथ साथ ही आपका डिस्पर्जन भी रिवाइज हो जाएगा, क्योंकि ये नहीं है कि सारा स्लेब मतलब जो भी एग्जाम में आएगा वो मेन इंपॉर्टेंट जो टफ टॉपिक है उन्हीं में से आता है, इजी टॉपिक्स में से भी आता है। तो कई बार हम इजी को निगलेक्ट कर देते हैं। So let's start. So this is the first question, which of the following are the methods under measure of dispersion. तो हमने डिस्पर्जन पढ़ा था तो उसके अंदर हमारा रेंज होता है, मीन डेविएशन होता है, हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन होता है, वेरिएंस होता है, ठीक है। तो ये सारे किसके मेजर हैं? मेजर ऑफ डिस्पर्जन, जो बताते हैं कि आपका डेटा, डेटा में जो आइटम्स है वो कितने वेरिएंट है, मतलब उनमें कितनी वेरिएशन है। तो वो डिस्पर्जन बताता है कि कितनी वेरिएशन है वेरिएबल्स में। तो हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन भी इसमें है, मीन डेविएशन भी है, रेंज है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? All of the above, that is option number हमारा डी। नेक्स्ट है, which of the characteristic are which are the characteristic of a good measure of dispersion. तो किसको हम गुड मेजर का कैरेक्टरिस्टिक बताते हैं? तो it can easy to calculate, या क्योंकि आपको पता है आपका रेंज है जो आप इजीली कैलकुलेट कर पाते हैं, तो एक कैरेक्टरिस्टिक तो इसमें हमारा आता ही है। It should be based on all the observation within a series, तो ये बेस्ड होना चाहिए ऑल सीरीज पे। तो हमारा मीन डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन, इसमें हमारी हर एक आइटम को कंसीडर किया जाता है। It should be, it should not be affected by fluctuation within the sample. ये क्या कह रहा है, अगर सैंपल में थोड़ी सी भी फ्लक्चुएशन आ जाती है उसकी वजह से ये नहीं होना चाहिए कि आपका आंसर चेंज हो जाए या आपकी वेरिएशन आ जाए डेटा में due to fluctuation in within the sampling. अगर सैम्पलिंग में थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन आ रही है तो उससे आपका जो आंसर है वो अफेक्ट नहीं होना चाहिए। तो ये सारी चीजें अगर करेक्टरिस्टिक होंगे तो हम उसको बोलेंगे कि वो क्या है, गुड मेजर ऑफ डिस्पर्जन है। तो ये all of the above, option number D, ठीक है। अब देखो जैसे कि रेंज मैंने बताया था इजी टू कैलकुलेट तो है, मगर it should be based on all the observation within the series. तो रेंज एक ऐसा है जिसमें कि वो सीरीज के हर एक आइटम को कंसीडर नहीं करता है, क्योंकि उसका आंसर आपका क्या होता है, लोएस्ट को कंसीडर करते हैं और हाईएस्ट को कंसीडर करते हैं। इनके डिफरेंट से जो निकल के आता है वो रेंज होता है। तो ये based on all the observation ही होता है। तो सबसे अच्छा हमारा माना जाता है मीन डेविएशन। मीन डेविएशन जो हम निकालते हैं वो सबसे गुड मेजर ऑफ डिस्पर्जन बताया जाता है, क्योंकि हम उसमें मीन का भी यूज करते हैं और मीन क्या होता है, ऑल ऑब्जर्वेशन बेस्ड डेटा निकालता है, ठीक है। सो अब नेक्स्ट चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है, if all the observation within a series are multiply by 5 then, अगर आपका सीरीज एक्स सीरीज है और उस सारे एक एक ऑब्जर्वेशन को उन्होंने फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया है, तो आपका new standard standard deviation will decrease by five, the new deviation would be increased by 5, the new standard deviation would be half of the previous standard deviation, या फिर the standard deviation would be multiplied by the 5। तो आपको पता होना चाहिए कि जैसे आपने मीन में भी पढ़ा था कि अगर आप मीन मीन में मल्टीप्लाई, डिवाइड या प्लस माइनस कर रहे होते हैं अपनी सीरीज में, तो वही चीज आपको मीन में भी अगर मल्टीप्लाई कर दें, डिवाइड कर दें, प्लस कर दें, माइनस कर दें, तो आपका न्यू मीन निकल आता है। ऐसे ही स्टैंडर्ड डेविएशन में है कि अगर सीरीज को किसी नंबर से हमने मल्टीप्लाई किया है फाइव से, तो आप स्टैंडर्ड डेविएशन को भी अगर फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको new standard deviation find out हो जाएगा। तो इसका option number D, the coefficient of variation in the percentage expression for, तो जो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन है वो परसेंटेज एक्सप्रेशन है हमारा किसका, स्टैंडर्ड डेविएशन का। स्टैंडर्ड डेविएशन का ही अगर आप रूट कर देंगे तो आपका क्या आ जाता है, वेरिएंस निकल कर आ जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखते हैं, While calculating the standard deviation, the deviation are only taken from the, जब आप स्टैंडर्ड डेविएशन में हमारा डीएक्स निकालते हैं, डेविएशंस निकालते हैं, तो वो किससे होता है, तो आपका डीएक्स हमेशा किससे होना चाहिए, मीन वैल्यू से होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, dash and the dash are the type of measure of dispersion. तो अगर आपने डिस्पर्जन पढ़ा था दो तरीके से, एक हमारा एब्सोल्यूट मेजर होते हैं, एक हमारे रिलेटिव मेजर्स होते हैं जिसको हम कोफिशिएंट्स बोलते हैं। तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, that is absolute and the relative measures are the type of measures of dispersion. So this is the next question, the numerical value of standard deviation can never be. जो आप स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते हैं वो कभी भी क्या नहीं हो सकता, आपका नेगेटिव नहीं हो सकता। आप देख सकते हैं कि वैसे ये बहुत ईजी क्वेश्चन लगते हैं, मगर अगर आपको नहीं पता होगा तो आप कंफ्यूज रहेंगे कि हमारा लार्जर देन वेरिएंस होगा, जीरो होगा या नेगेटिव होगा। तो आप लोगों को ये इजी चीजें भी एक बार अच्छे से, मतलब कि जैसे स्टैंडर्ड डेविएशन है, मीन डेविएशन है, हमारा मीन है, इन सब के जो हमारे वो है ना फीचर्स हैं, मतलब इनकी प्रॉपर्टीज, बेसिकली जो इनकी प्रॉपर्टीज है वो आपको बहुत ही ध्यान से पढ़नी है, क्योंकि प्रॉपर्टीज से क्वेश्चंस बनते हैं। आपको पता नहीं चलेगा, एक नॉर्मल सी लाइन से आपकी प्रॉपर्टी से आपके एमसीक्यू फॉर्म्ड हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the average of square deviation from arithmetic mean is known as. अब देखा, अगर फॉर्मूले को, जैसे अगर ये मीन का फॉर्मूला होता है, इसको जब लैंग्वेज की फॉर्म में लिख दिया जाता है ना, तो एक बार के लिए पढ़ने में वो चीज एक बार में क्लिक नहीं होती है, क्योंकि हम फॉर्मूला इजी कर लेते हैं, जब इसको लैंग्वेज में आ जाता है तो थोड़ा कंफ्यूजन आ जाती है। तो इसमें लिखा है जब एवरेज लेते हैं square deviation from arithmetic mean, इसको हम हमारा वेरिएंस बोलते हैं, that is option number C. अब आप वेरिएंस का फॉर्मूला देखना, फिर देखना कि ये कैसे रिलेट कर रहे हैं। नेक्स्ट करते।
So this is the next question, which of the following is not a characteristic of good measure of dispersion. अभी हमने गुड मेजर ऑफ dispersion की कैरेक्टरिस्टिक पढ़े थे कि क्या, कि इजी फ्लक्चुएशन की वजह से आंसर में कोई चेंज नहीं आना चाहिए, और वो क्या है, based on all the observation होना चाहिए, और उसकी इजी टू कैलकुलेट, कैलकुलेशन उसकी इजी होनी चाहिए। तो इसमें आपको बताना है कि गुड मेजर कौन सा नहीं है, ठीक है। नॉट अ कैरेक्टरिस्टिक मतलब कि कौन सा कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। It should be rigidly define, नहीं, ये इसका कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। फ्लेक्सिबल डेटा हमारा होना चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए डिस्पर्जन में। It should be based on extreme values, नहीं, मैंने बोला था वो बेस्ड होना चाहिए all the values of the data, ठीक है। It should be capable of further treatment and statistical analysis, ऐसा इससे कोई मैटर नहीं करता है। तो आंसर इसका आपका है none of the above, that is option number D, कि इसमें से कोई भी उसका गुड मेजर का कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। Which of the following can not be calculate for open ended distribution? Open ended distribution होता है ना कि हम बोल देते हैं जैसे बिलो 10, लास्ट में हमारा हो जाता है अबव 50, तो जो ये ओपन एंडेड डिस्ट्रीब्यूशन हो जाते हैं, ठीक है, उस केस में आपका क्या कैलकुलेट नहीं हो सकता है। स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट कर सकते हैं हम, रेंज कैलकुलेट कर सकते हैं, मगर लेकिन हम मीन डेविएशन नहीं कैलकुलेट कर सकते। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है। आपको पहले इस सीरीज को चेंज करना पड़ेगा नॉर्मल सीरीज बनाने के लिए, तब ही आप इस पे फर्दर कैलकुलेशन कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। The Lorenz curve is the technique that is used to show, जो आपने लॉरेंस कर्व पढ़ा होगा वो टेक्निक किस लिए यूज की जाती है? The inequality of wealth and the income of a group of people, the unemployment of a group of people, the inequality of wealth and income of a group of people, none of the above. तो क्या पढ़ाता है ये? इनइक्वालिटी वेल्थ में और income of a group of a people, कि कितनी इनइक्वालिटी है। जो हम देखते हैं ना कि इनइक्वालिटी कितनी है हमारी सोसाइटी में, वेल्थ को लेकर, इनकम को लेकर लोगों में, वो हम किसके थ्रू चेक करते हैं? हम लॉरेंस कर्व के थ्रू चेक करते हैं। नेक्स्ट है कि Lorenz curve developed in 1905 by whom, किसने इसको डिस्कवर किया था? तो आपको पता है लॉरेंस तो था ही, उसी के नाम पे कर्व बना था, तो पीछे से तो सब में ही लॉरेंस है, तो आप इसको वैसे तो आप अपना आंसर चूज नहीं कर सकते क्योंकि तीनों में ही, चारों में ही लॉरेंस लिख के आ गया, क्योंकि अगर एक ही जगह खाली लॉरेंस होता तब तो आप इजीली मार्क कर देते, मगर यहाँ सब लॉरेंस है, तो वो है डॉक्टर मैक्स ओ लॉरेंस, ठीक है। तो ये आप याद रखना, इसका है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना। तो मतलब इस तरीके भी क्वेश्चन फॉर्म हो जाते हैं, जरूरी नहीं है कि आपके पास सारे डिफिकल्ट क्वेश्चन ही होंगे। नेक्स्ट चलते हैं। The standard deviation of a set of 90 observation is 105. If value of each observation is decreased by 9, the new standard deviation of the observation would be, अब मान लो।
इसमें क्या हो रहा है कि स्टैंडर्ड डेविएशन है 105 और इसमें डिक्रीज आ गया है एक्स सीरीज में, हर एक आइटम में माइनस नाइन माइनस नाइन कर दिया है। तो जब इसका मतलब हो रहा है, इसमें क्या होगा, जब आपका प्लस हो रहा हो या माइनस हो रहा हो, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या रहेगा, वही रहेगा जो पहले था, that is 105, ठीक है, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। इसके लिए आपको मैंने पहले ही बताया था कि आपको स्टैंडर्ड डेविएशन की प्रॉपर्टीज पढ़नी पड़ेंगी, क्या ये इंडिपेंडेंट ऑफ ओरिजिन है या इंडिपेंडेंट ऑफ स्केल है, ठीक है। स्केल है इसलिए हमने क्या किया था, अभी हमने प्रीवियस क्वेश्चन किया था उसमें मल्टीप्लाई बाय 5 किया था एक्स सीरीज में, तो मल्टीप्लाई बाय 5 किया था तो इसलिए हमने स्टैंडर्ड डेविएशन भी मल्टीप्लाई बाय 5 किया था, तो हमारा न्यू स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया था। क्योंकि यहाँ पे आपका क्या होता है कि अगर मल्टीप्लाई या डिवाइड हुआ है सीरीज में तो आपको स्टैंडर्ड डेविएशन में भी मल्टीप्लाई डिवाइड करना पड़ेगा, मगर वहीं पे अगर प्लस या माइनस हुआ है तो स्टैंडर्ड डेविएशन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो 105 ही रहेगा। तो ये थी property based on origin and scale, ठीक है। ओरिजिन में आपका प्लस माइनस होता है, इसमें मल्टीप्लाई एंड डिवाइड होता है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, The average daily wage of 100 workers in a shipyard was rupees 200 with standard deviation of 40. आपको N given है, 100 वर्कर्स है, आपको बोला है शिपयार्ड में उनकी मीन वेजेस गिवन है आपको रुपीज 200 और आपको स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन है that is 40. Now each worker get increment of 20% in their wages. How will it affect the mean wage? मतलब क्या कह रहे हैं, इंक्रीमेंट आ गया है 20% का इनकी वेजेस में, ठीक है, 200 का 20% इंक्रीज आया है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि स्टैंडर्ड डेविएशन तो खैर उन्होंने पूछा ही नहीं है, मगर मीन में क्या होता है, कुछ भी प्लस हो रहा है अगर एक्स सीरीज में तो नए मीन में भी प्लस होकर ही आंसर आएगा, कुछ माइनस हो रहा है तो नए मीन में से नया मीन भी क्या होगा, पुराने मीन में से माइनस करके नया मीन फॉर्म्ड हो जाएगा। अगर कुछ मल्टीप्लाई हुआ है एक्स में तो पुराने वाले मीन में अगर उसी चीज की मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम न्यू मीन निकल आएगा। ऐसे ही अगर सीरीज में डिवाइड हुआ है कुछ तो पुराने वाले मीन को अगर डिवाइड कर दें वो टर्म तो न्यू मीन निकल आएगा, ठीक है। तो मतलब प्लस माइनस, अगर प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई कुछ भी अगर सीरीज में हुआ है सारे ईच एंड एवरी आइटम में, तो अगर न्यू मीन निकालना है तो आप पुराने वाले मीन में वही चीज या तो प्लस कर दो, माइनस कर दो, डिवाइड कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। अब यहाँ इंक्रीमेंट आया है 20% का, तो आपको क्या करना होगा, तो इसमें आपका क्या आएगा, मीन, सबसे पहले तो mean wage will remain unchange, नहीं, मैंने बोला था चेंज आएगा, जितना एक्स सीरीज में चेंज आया वैसा ही मीन में चेंज आएगा। तो पहले तो the mean wage will be increase by 20%, yes 20% increase आएगा मीन वेज में भी। The mean wage will be कितनी होगी, अब देखो परसेंटेज कैसे निकालेंगे, 200 था पहले, इसका 20% कितना होगा आपका, that is 40। तो पुरानी मीन आपका कितना था, 200, चेंज कितने का आया, 40 का ऐड हुआ था, तो नया मीन कितना हो गया, 240। जितना चेंज आया उतना ही चेंज मीन में ऐड कर देंगे। देखो पर, पर वेजेस में 40 40 का चेंज आया, तो इसने हमने एवरेज में भी 40 ऐड कर दिया, तो आपका न्यू मीन एवरेज क्या आ जाएगा, मीन वेज क्या आ जाएगा, 240। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि both B and C are correct. ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं हम। So this is the question. If you secure 97 percentile in an examination, it means that your position is below dash of the total candidates who appear in the exam. आपको पता होना चाहिए कि हम परसेंटाइल जब निकालते हैं तो हम किसके बेसिस पे निकालते हैं कि कितने टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ने, कैंडिडेट्स ने एग्जाम दिया उस बेसिस पे। तो आपकी 97 परसेंटाइल आई है, ठीक है। टोटल परसेंट स्टूडेंट्स अप्लाई किया है, मान लो उनको हम लेते हैं लेट 100% करते हैं, तो आप 97 माइनस करेंगे तो आपको आएगा कि आप उन 3% बच्चों में लाई करते हैं। 100 में से जो 3% बच्चे हैं टॉपर स्टार्टिंग के जो 3% है उसमें आप लाई करते हैं। 97 परसेंटाइल का मतलब ये होता है। तो इसका मतलब है ऑप्शन नंबर बी कि आप थर्ड 3% है टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट, मतलब टोटल 100 स्टूडेंट है, 100 का 3% कितना होगा, 3। तो आप टॉप 3 में है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स में, ठीक है। तो 97 परसेंटाइल का मतलब 97 परसेंटेज नहीं है, इसका मतलब टोटल 100 परसेंटाइल है, उसमें आप 97 है, तो मतलब जो 3, ये 3 आया है तो मतलब 3% टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का आप 3% है, ठीक है। Which of the following is the measure of dispersion can attain a negative value. हमने, मैंने अभी प्रीवियस क्वेश्चन में कराया था कि स्टैंडर्ड डेविएशन में नेगेटिव वैल्यू नहीं आ सकती, ऐसे ही मीन डेविएशन में भी नेगेटिव वैल्यू नहीं आ सकती। नेगेटिव वैल्यू सिर्फ किसमें आ सकती है, हमारे रेंज में आ सकती है, तो ये ऑप्शन नंबर इसका बी होगी। रेंज क्या रिप्रेजेंट करता है, देखो यहाँ नीचे से देखते हैं, difference between the lowest and the highest number, तो ये तो नहीं है क्योंकि हमारा हाईएस्ट और लोएस्ट का डिफरेंस आता है, इसमें उल्टा लिखा हुआ है, मिडिल नंबर का यहाँ कोई काम नहीं है। यहाँ पे मेन क्या है कि ये रिप्रेजेंट करता है क्या, हमारा लोएस्ट नंबर, ठीक है। रेंज जो हमारा रिप्रेजेंट करता है वो करता है द लोएस्ट नंबर, ठीक है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं अब हम। नेक्स्ट है the square deviation, the square of standard deviation is, मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया था स्टैंडर्ड डेविएशन का अगर स्क्वायर कर देते हैं तो हमारा क्या निकल आता है, वेरिएंस निकल आता है, तो option number C. An example of the application of range is a real, real world scenario would be, अगर आपको रेंज की कोई एप्लीकेशन बतानी है रियल वर्ल्ड में तो वो क्या होगा, देखो जब अगर आप प्राइस, शेयर प्राइस में चेंज पढ़ते हैं, फ्लक्चुएशन इन शेयर प्राइस, तो ये भी हमारा रेंज में यूज होता है। वेदर फोरकास्ट में भी हम रेंज यूज करते हैं, क्वालिटी कंट्रोल में भी हम रेंज यूज करते हैं, तो all of the above, option number D. Last question of today's class, the scatter within a distribution that is high on each side indicates.
तो क्या होता है, दोनों तरफ हाई है अगर, तो ये हमारा होता है outliers of the data, option number B. So that's all for today. I hope you guys like this session. So please like, share and subscribe my channel. कल मिलते हैं नई Practice question series के साथ, तो पढ़ते रहिए। All the best, bye bye.